और दोस्तों आप बक्तों के आए टॉप अपकमिंग स्मार्टफ़ोन की वीडियो बना लेगा जो कि मैं आपको बदाता हूँ वैसे जो लोग नहीं है उटों के लिए मैं बताता हूँ मैं हर मन्त यह एपिसोड लेकर क्याता हूँ जिसमें आपको बताता हूँ जिन के लिए आपने वेटकरना बहुत ज़्यादा ज़रूली है साथि साथ में की प्राइस की बारे में भी बता हुआ इतनी प्राइस में आएगे वैस् conscious हम ने देखा है जो आप प्राइस का आपको बताते है वो और मोस्ट सही जाता है तो जाता जाना चाहते हैं ऐसे कौन से स्मार्ट फॉन है जो कि आपको सेप्टम्बर के महीने में देखने को मिलेगे तो इस वीडियो को देखते रही है नमस्कार दोस्तों मैं सिबम चौहान एक बार आपका फिर से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ स्मार्ट फॉन होँ एक बार चाहिए आपको सेप्टम्बर के महीने में चाहिए चाहिए लाउड़े में accuracy आपको मिल दाएगा ईंडिया में चाहिए जहाना चाहिए कर देपन्द हमे सब्सक्राइब लाख ранव kadar ऑनगत know-um सब कुछ मैंने उस वीडियो में पता है इस स्मार्टफोन के बारे में चाहता जाना चाहते हैं तो इक बार इस वीडियो को विजट जरू से करने हैं लेकिन विजट करने से पहले पहले इस वीडियो को पूरा देखना बहुत ज़्यादा आपके लिए मस्ट है और दोस्तों जैसा के आपको पता है अच्छी तरीके से शोमी का सबसे तगड़ा कंपटीटर कौन सा है आपने कैस कर लिया होगा मैं बात कर रहा हूं रियल्मी के बारे में क्योंकि रियल्मी की तरफ से भी आपको कैसा स्मार्टफोन देखने को मिलेगा जो रेट नोट एट प्रो को का हाफी जादा अच्छी तरीके से कंप्पीट कर रहे वाला ज़ैसे हाली मैं क्या रियल्मी आप pop प्रू बार दूइए प्रो पर बता क्यों स्मार्ट फून वा मार्ट wurden द現在 क्यों सब्सक्राइन के लिए City आच्छा प्रोसर अब देखते ही है कि मर्केट में यहांट आते है तो सबसे ज्यादा लोग कौन सा फॉन परशेस करना चाहेंगे वैसे मैं आपसे कुछ है जब पूरस चाहेंगे आप कौन सा फॉन परचेस करना चाहेंगे दिस्क्रिशन लॉक्स में और कमेंट सेक्षन में आप अपनी राय जरू से में बताईए और दो सब बात करते हैं आप लोग यहां पे जो एक और स्मार्फोन आपको देखने को मिलेगा वह मिलेगा आपको वन प्लस की तरफ से वन प्लस सेवन प्रो आया था आपको पता है औ प्लस सेवन टी और प्लस सेवन टी प्रो आपको देखने को मिलेंगे इनकी प्राइस अगर मैं आपको गैस करके पता हूं पचास रुपे के आसपास रहने वाली है 48 मेगा पिक्सल के साथ आएंगे शुपर एमुलेट काफी सारी चीज़ा दी आपको पता है वन प्लस के फ जिसका अंधिती स्कूर हमने चेक किया वो तीर लाग से भी उपर जाता है सेवन नेरो टेक्नोरोची के उपर वेस्ट है काफी सारा अच्छा प्रोप्सर दिया गया इसे स्मार्टपन में आपको और शीज बता देश मैं आपको 48 मेगा पिक्सल का ट्रपल कैमरा देखर को म और दोस्तों एक ऐसा स्मार्टपन जिसने अभी हाली में पूरी मार्केट को हिला दिया था जिया मैं बात कर रहा हूं वीवो जैड़न प्रो के बारे में काफी जादा अच्छा फॉन था उसी का सक्सेसर बन कर किया रहा है वीवो जैड़न एक्स काफी सारी अच्छी जड़ी गई है जब भी आएगा यह इंडिया में रॉन चुका मैं इस पर एक जरुक से वीडियो बनाऊंगा अगर आप वाली वीडियो देखना चाहेंगे तो उसके लिए आपको अभी से चैनल को सस्क्राइब करना पड़ेगा नहीं है सस्क्राइब करके बेल आइकर को स्मार्टफोन जो कि आ रहे है एंपल की तरफ से क्योंकि एपल का एक बहुत बड़ा इवेंट होरे वाला है जिसमें एपल अपना एक नया स्मार्टफोन लॉंच करेगा जो कि 11 सीरीज का हुआ है इसमें आपको देख पा रहे हैं तीन केमरे दी गए हैं काफी सारी अगर मैं इसका आपको बता हूं तो यह फॉन जो है आपका एक लाख रुपे से उपर का हैने वाला है क्या आप एक लाख के फॉन को कंसीडर करना चाहेंगे या नहीं कॉमेंट में जो उसे बता है और दोस्तों अगर आप कोई वजट का स्मार्टफोन देख रहे हैं तो यह अंडर 10,000 रुपीज का सबसे ज़्यादा तंगणाई स्मार्टफोन देख रहे हैं तरपल केमरे के साथ आएगा काफी सारी अच्छी चीज़र रहने वाली है कि अगर उनका दावा है तो कुछ ना को जिसमें अच्छा दिया गया है और मैं आपको बता दो इसकी जो प पसंद आएगा यह तो जबी भी आएगा तो पता चल जाएगा और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया है कि सेप्टमबर के महीने में फोन की बहुचार होने वाली है लेकिन आपके तरफ से एक बहुचार नहीं होती है एच्छी आपने पता है काफी ज़्यादा पॉप रुपिश में सेम्संग का अड़ी आया था काफी जाध कमाल का फोन दा प्रेंग प्रेंग डिस्पले अगयरा बहुत शारी चीज़ दिगी वही शारी चीज़ आपको इसमें देखने को मिलने वाली है एक चीज और इसमें आपको एक्षा देखने को मिलेगी प्रोसेजर इसमें आपको Exynos का 1610 बाला प्रस्टर देखने को मिलाता है यह वहीं प्रस्टर जो सेमसंग के A50 में देखने को मिलाता है और दोस्तों नोकिया के फैन बाले भी खुष हो जाए क्योंकि नोकिया भी अपना लेकर के आ रहा है नोकिया 6.2 और 7.2 प्लस स्मार्टफॉन इसमें आपको राउंड राउंड केमरे दिए जाए तीन केमरे दिए गए है कितनी प्राइस में आएगा आयोब अगर यह अच्छी प्राइस में आ जाता है तो मैं आपको बता रहूं काफी जादा अच्छा चलेगा क्योंकि जो नो इसमें अखर अच्छा लौंज करता है तो डैफिनेटली लुकों को बहुत जादा पसंद आने वाला है किया आपको पसंद आता है नोकिया को स्मार्टफॉन को है चला आया है तो जुष अबसे मुझे कोमें बताईए दोस्तों यह थी स्मार्टफॉन जो आपको सेप्टम है काफी सारे अच्छे स्मार्टफोन है वो भी जब भी आएंगे तो उट पर जरूर से वीडियो बनाएंगे क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इतने ही स्मार्टफोन बता सकता हूं नहीं तो जादा वीडियो लंबी हो जाएगे और आप लोग बोर हो जाएगे इसलिए म उसे पैस करना ताकि मेरी सारी वीडियो की नौर्टिफिकेशन आप तक पहुंच जाए मैं मैं बता आपको नए अट्रस्टिंग वीडियो के साथ तक तक के लिए अबाग बुट ताइए